तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है वो हम देखते हैं। तो यहाँ पर for real number x and y we write x relation y x minus y plus root. तो x और y के बीच में आपको Relation दिया हुआ है और उसके बाद ये बोला गया है कि ये एक इरेशनल नंबर है, ये बताया गया है। तो हमें बताना है कि जो आपका Relation है वो रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है या नन ऑफ these में आ रहा है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे तो अगर मैं x Relation x के साथ करूँ, ये किसके लिए हम करते हैं, हम ये करेंगे रिफ्लेक्सिव के लिए। तो x का Relation x के साथ हम बनाएंगे तो उसका Relation क्या बनना चाहिए हमारे पास, x minus x plus root two. तो हमें साफ नज़र आ रहा होगा कि x x cancel हो जाएगा और रूट टू हमारे पास बनेगा एक इरेशनल नंबर। अगर ये इरेशनल नंबर निकलता है that means कि ये जो अपना क्वेश्चन है ये अपना रिफ्लेक्सिव, ये Relation जो है रिफ्लेक्सिव। तो ये हमें आराम से समझ में पड़ रहा है। वैसे भी एस सी क्यू था तो डायरेक्टली क्लियर था, पर समझने के हिसाब से अगर हम यहाँ पर इसका सिमेट्रिक चेक करें तो सिमेट्रिक के लिए क्या होना चाहिए कि अगर x Relation y के साथ गिवन है, यानी कि हम मान के चल रहे हैं कि x का Relation y के साथ में है और ये कंडीशन ट्रू है कि ये कोई इरेशनल नंबर है, तो क्या हम y का Relation x के साथ बता सकते हैं? क्या क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि y minus x plus root two, क्या ये भी पक्के से रैशनल सॉरी इरेशनल होगा या नहीं? तो ऐसा हम नहीं कह सकते। इसका सिंपल सा काउंटर एग्जांपल आप दे सकते हैं कि अगर हम मान ले, मान के चल रहे हैं कि x minus Y का वैल्यू अगर रूट टू आता हो तो root two plus root two irrational होगा, कंफर्म है। पर अगर वहीं पे y minus x बोलेंगे तो ये बनेगा माइनस रूट टू और minus root two plus root two फिर से क्या हो जाएगा हमारे पास में, रैशनल हो जाएगा। तो ये सिमेट्रिक नहीं हो सकता। विद the same reasoning हम यहाँ पे ट्रांजिटिव भी बोल सकते हैं। तो ट्रांजिटिव में क्या है हमारे पास कि x का Relation y के साथ गिवन होना चाहिए, वहीं पे y का Relation z के साथ भी गिवन है, कि दोनों जो के दोनों है वो इरेशनल Function. अब अगर हमें चाहिए कि x का z के साथ Relation भी वही बने, यानी कि x minus z plus root two जो रहे हमारे पास, अगर वो इरेशनल रहे तो फिर से हम इस जगह पे एक दिक्कत में पड़ सकते हैं। कैसे कि अगर मान लो मैं x minus z को अगर देखता हूँ, है ना, और मान लेते हैं हम यहाँ पर कि x और z को हम इस तरीके से लेके चल रहे हैं कि x minus z plus root two, यहाँ इसको इरेज कर देते हैं पहले, प्लस रूट टू। अब ये पक्के से इरेशनल होगा ऐसा कुछ कहने के लिए हमारे पास में है क्या? तो अगर मैं इसको ऐड करता हूं तो ये x minus z plus two root two मिलता है, और दो इरेशनल का एडिशन आप कंफर्मली नहीं कह सकते कि वो इरेशनल होगा, इस वजह से ये ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। तो अपने पास सिर्फ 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 और सिर्फ ये रिफ्लेक्सिव निकल के आता है।
सेकेंड क्वेश्चन में यहाँ पर Relation है आर में, जो कि सेट है नेचुरल नंबर का, जो नेचुरल नंबर भी डिफाइन है एक्चुअल में। और हमारे पास में ये बोला गया है यहाँ पर कि ये डिफाइंड है एक्स कॉमा वाई जो कि बिलोंग्स टू Relation में है, इफ एंड ओनली इफ जब ये इस कंडीशन को फॉलो करते हैं, एक्स वाई यहाँ पर नेचुरल नंबर दे रखा है, तो x square minus four x y plus three y square is equal to zero दे रखा है। अगर मैं यहाँ पर रिफ्लेक्सिव को चेक करूँ तो रिफ्लेक्सिव यहाँ पे क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और वाई दोनों सेम हो जाएंगे प्लस थ्री एक्स स्क्वायर। अगर मैं इसे ऐड करता हूँ तो कितना मिलता है, जीरो। तो ये x का x के साथ में Relation यहाँ पे फॉलो हो रहा है, तो ये Function जो होगा रिफ्लेक्सिव होगा, ये कंफर्म हो गया। वहीं पर अगर हम ट्रांजिटिव की सॉरी सिमेट्रिक की बात करते हैं तो x का y के साथ Relation अगर हम मान के चलें कि x y Relation में है तो x square minus four x y plus three y square equal to zero होगा। अब ये बताने के बाद उल्टा भी होना चाहिए, दैट मीन्स के y कॉमा एक्स जो होना चाहिए वो भी Relation में होना चाहिए। उसके लिए क्या होना चाहिए, y square minus four x y plus three x square is equal to zero होना चाहिए। अगर आप सिंपल ये देखें तो दोनों क्वाड्रेटिक बहुत डिफरेंट है, इनके रूट्स भी डिफरेंट आएंगे, तो साफ देख के आप बता सकते हैं कि सिमेट्रिक नहीं होगा। तो इस वजह से हमारे पास एक क्वेश्चन जो होगा सिर्फ और सिर्फ रिफ्लेक्सिव बनकर ये Relation रह जाएगा। अब इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, सबसे पहले बॉक्स एक्स और फ्रैक्शनल पार्ट एक्स आपके यूजुअल फंक्शंस हैं। उसके बाद में बोला गया है कि इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करने वाले कितने नंबर ऑफ एक्स हमारे पास में मौजूद हैं। सबसे पहले अगर आप x को i प्लस एफ ट्रीट करते हैं यहाँ पे, तो x को अगर हमने लिखा i plus f minus two into box of i plus f is equal to fractional part of i plus f minus one, ये हमें मिलेगा। अब अगर ऐसा मिलता है तो हमारे पास में क्या आएगा, i plus f minus two multiply by i is equal to यहाँ पे मिलेगा हमें सिर्फ f माइनस वन। तो अगर आप पूरे इस Function में देखेंगे तो आपको मिलेगा i square plus I f minus two I is equal to f minus one. अगर मैं f को एक तरफ ले जाऊं तो मेरे पास मिलेगा यहाँ पर मुझे f का वैल्यू या f कॉमन लेने के बाद आई माइनस वन, उधर सबको ले जाता हूं तो मुझे मिलेगा माइनस का i square plus two i minus one, या माइनस कॉमन ले जाऊं तो यहाँ बनेगा आई माइनस वन का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे बनेगा f into I minus one. तो अगर आप सिंपली भाषा में देखें तो i इक्वल टू वन दोनों जगह सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो अगर मैं i को वन डालता हूँ तो मेरे पास दोनों जगह जीरो क्रिएट हो जाएगा, मतलब f का वैल्यू जीरो से वन के बीच में कुछ भी हो सकता है। और जैसे ही मैं ऐसा कहता हूं तो हमारे पास x क्या होगा, i प्लस एफ। तो हमारे पास x का जो इंटरवल बनेगा, मिनिमम वैल्यू x की कितनी आएगी, वन प्लस जीरो यानी कि वन, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी जा सकती है, वन प्लस वन यानी टू पे ओपन ब्रैकेट। तो हमारा x आएगा इंटरवल में, जिसकी वजह से हमारे पास आगे सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं रहेगी और हमें बनेंगे यहाँ, हमारे पास यहाँ पे बनेंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि फंक्शन जो है वन वन मैनी वन या इनटू ऑन टू में से क्या है। सबसे पहले अगर आप फंक्शन देखते हैं यहाँ पे तो आपको नजर आएगा कि साइन के साथ में box of x into pi है, जो कि यहाँ पे सिंपल सिंपल सा एक भ्रम है कि मतलब पाई का ये एक मल्टीपल दे रखा है, वो भी इंटीजर वाला। तो पाई का इंटीजर वाला मल्टीपल कितना होता है, जीरो। तो हमारे पास ये हमेशा होगा जीरो, और डोमेन की कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पर डिनोमिनेटर में जो क्वाड्रेटिक दे रखी है वो ऑलवेज पॉजिटिव है। तो यहाँ पर ये वाला वैल्यू हो जाएगा जीरो। अब बचा क्या हमारे पास, two x minus one plus, अगर मैं यहाँ इसे थोड़ा सा ओपन करता हूँ तो मुझे मिलेगा x square minus x plus one by four, जो कि एक्स माइनस हाफ के स्क्वायर का, एक्स माइनस हाफ का होल स्क्वायर है। और जब मैं इसे रूट से बाहर लूँगा इस तरीके से, जब मैं रूट से बाहर लूँगा इसे तो क्या लिखूंगा, two x minus one plus mod of two x minus one upon two. Root से स्क्वायर बाहर लेते टाइम हमेशा मॉड लगाते हैं। अब यहाँ पे दो केस बनेंगे सिंपल से। पहला केस ये बनेगा कि अगर x का वैल्यू वन बाई टू से ज़्यादा है तो हमारा फंक्शन क्या होगा, three by two times of two x minus one. और वहीं पे अगर हमारे पास में अगर x का वैल्यू हाफ से कम है तो ये नेगेटिव से ओपन होगा, तो हमारा फंक्शन बनेगा two x minus one multiply by half. अगर हम इसका ग्राफ ड्रॉ करना चाहें, क्योंकि सिंपल लाइन्स ही है हमारे लिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर सबसे पहले हाफ से ज़्यादा पे अपनी जो लाइन है वो three by two into two x minus one है, यानी कि इसका जो स्लोप है पॉजिटिव ही है। वैसे भी अगर मैं हाफ पुट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे कितना मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा, है ना, सिंपल सी बात है, हाफ पुट करने पे ज़ीरो मिलेगा। तो यहाँ पर हाफ से ज़्यादा जो अपने लाइन है वो इस तरीके से बनेगी, और वहीं पे हाफ से पीछे जो लाइन बनेगी वो बनेगी एक्स माइनस हाफ, है ना। तो वो भी बनाते हैं तो पॉजिटिव स्लोप की लाइन होगी, बस थोड़ा सा स्लोप कम होगा, तो ये एक्स माइनस हाफ बनेगी। तो आपको ग्राफ देख के साफ अंदाज़ा लग रहा है कि फंक्शन जो है वन वन है, और साथ ही साथ जो इसका रेंज है वो रियल नंबर आ रहा है। तो ये फंक्शन क्या होगा, one one and on to होगा।
इस क्वेश्चन में हमें एफ इनवर्स निकालना है। एफ एक्स दे रखा है एक्स मॉड एक्स और एफ इनवर्स एक्स पूछा गया कि क्या है। तो पहले आप फंक्शन देखेंगे या फंक्शन निकालेंगे। तो अगर हमारे पास में एक्स पॉजिटिव दे रखा है दैट मीन्स ये प्लस से खुलेगा यानी कि एक्स स्क्वायर होगा। अगर एक्स नेगेटिव से खोलना है तो हमारे पास ये बनेगा माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर। अगर मैं इसका इनवर्स फंक्शन लिखना चाहूँ तो किस तरीके से लिखूंगा? सबसे पहले अगर मैं इसका इनवर्स फंक्शन लिखना चाहूँगा तो y और x सबसे पहले स्वैप होंगे, उसके बाद y का वैल्यू आएगा प्लस माइनस रूट एक्स, और हमें इसका डोमेन देखते हुए रेंज डिसाइड करनी पड़ेगी। तो यहाँ डोमेन क्या था? पॉजिटिव, x पॉजिटिव था, तो हमारे पास यहाँ रेंज भी क्या आनी चाहिए? पॉजिटिव। तो यहाँ पे बनेगा ये रूट ओवर एक्स। तो अगर मैं यहाँ फंक्शन x लूँगा और अगर मैं x पॉजिटिव लेता हूँ तो मेरे पास में f इनवर्स x जो बनेगा वो होगा रूट एक्स। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर को लेके आता हूँ, यानी इसका इनवर्स फंक्शन निकालूंगा इस डेफिनेशन में, तो y इक्वल टू बनेगा माइनस एक्स स्क्वायर। स्वैप किया यहाँ पे तो x equal to minus y square, y square equal to minus x, y का वैल्यू फिर से आ जाएगा plus minus root over minus x. यहाँ पे डोमेन क्या है? नेगेटिव, तो हमेशा अपना रेंज भी क्या देना पड़ेगा? नेगेटिव। तो यहाँ पे एफ इनवर्स एक्स क्या बनेगा? Minus of root over minus x, जब एक्स क्या हो? नेगेटिव। ठीक है, अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो हमें बस ये देखना है कि कौन सा ऑप्शन इस अपने फंक्शन से मैच कर रहा है। तो अगर आप सिंपली देखेंगे तो ए ऑप्शन तो मैच नहीं कर रहा क्योंकि बाहर प्लस माइनस नहीं आ सकता। उसके बाद आता है सी ऑप्शन, वो भी मैच नहीं कर रहा। अगर आप बी ऑप्शन में देखेंगे तो अंदर भी मॉड लगा है और बाहर लगा है सिग्नम। तो अगर मैं एक्स को पॉजिटिव रखूंगा तो ये भी प्लस से ओपन होगा और ये भी प्लस वन देगा, यानी कि ये वाला बनेगा आपका फर्स्ट डेफिनेशन। अगर एक्स नेगेटिव होगा तो सिग्नम होगा माइनस वन और यहाँ मॉड भी किससे खुलेगा? माइनस से खुलेगा। तो ये सेकंड डेफिनेशन भी एग्जैक्टली मैच कर रही है, तो हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन मिल जाएगा। अगले फंक्शन में हमें इस लॉग वाले फंक्शन के रेंज चाहिए। उससे पहले हमें अंदर देखना पड़ेगा कि इसका डोमेन क्या है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो माइनस टू से बड़ा होना चाहिए एक्स, यहाँ पे होना चाहिए एक्स टू से छोटा, तो डोमेन इसका बन जाएगा माइनस टू से टू तक। अगर आप इसमें बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन देखें तो हमारे पास ये वाला एक्सप्रेशन, इसका हम रेंज निकाल सकते हैं बहुत easily, root over x plus two plus root over two minus x. अगर मैं इसे एक फंक्शन मान लेता हूँ जी एक्स, तो जी डैश एक्स क्या बनेगा हमारे पास? One upon two root x plus two minus one upon root two minus, इस तरीके से बनेगा, टू यहाँ पे भी आएगा, है ना। अगर मैं इसको जीरो करता हूँ तो हमेशा हमारे पास बनेगा वन अपॉन टू, नीचे कुछ भी आए, इधर बनेगा root two minus x minus root x plus two is equal to zero. अब ये ज़ीरो कहाँ होता है ये चेक करने के लिए अगर मैंने यहाँ स्क्वायरिंग कर दिया दोनों तरफ तो ये बनेगा two minus x equal to x plus two, यानी कि two x is equal to, sorry two से टू कट जाएगा, दैट मीन्स ज़ीरो, तो एक्स इक्वल टू ज़ीरो। तो अगर आप यहाँ देखते हैं तो ज़ीरो पे या ज़ीरो से आगे अगर आप फंक्शन लगाएंगे, यानी ज़ीरो से बड़ा कोई वैल्यू डालेंगे इस जगह पे, तो हमेशा हमारे पास में वैल्यू यहाँ पर जो जैसे वन डाल दिया हमने तो वन वैल्यू मिलेगी नेगेटिव और उसके आगे मिलेगी पॉजिटिव। तो हम देख पाएंगे कि ज़ीरो पे जो फंक्शन है, ज़ीरो तक फंक्शन इंक्रीज कर रहा है, ज़ीरो के बाद डिक्रीज कर रहा है। तो ज़ीरो पे अपने को हाईएस्ट वैल्यू मिलना चाहिए इस जी एक्स का। तो जी एक्स का हाईएस्ट वैल्यू जो मिलेगा यानी जी एक्स मैक्सिमम, वो मिलेगा at x equal to zero. और ज़ीरो डालने पे हमारे पास कितना मिल रहा है, टू रूट टू। वहीं पे जी एक्स का मिनिमम वैल्यू कहाँ मिलेगा, ये मिलेगा आपके पास बाउंड्रीज पे, क्योंकि माइनस टू और टू। आप इन जगह पे चेक करेंगे तो यहाँ पर जी एक्स का मिनिमम वैल्यू अगर मैं माइनस टू डालता हूँ तो मिले, मुझे मिलेगा रूट फोर यानी टू, और टू डालने पे भी मिलेगा टू, तो मिनिमम वैल्यू कितना आ जाएगा टू। अब अपना डिनोमिनेटर अगर मैक्सिमम होगा तो ओवरऑल फंक्शन क्या होगा, मिनिमम होगा। तो पूरे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि एफ एक्स का मिनिमम वैल्यू मुझे चाहिए, तो लॉग बेस टू आप जी एक्स का मैक्सिमम वैल्यू डाल देंगे यानी कि four upon two root two. इसे सॉल्व करते हैं अगर आप तो रूट टू मिलेगा, यानी log root two base two यानी कितना जाएगा हाफ। तो minimum value being half here. तो आपके वैसे तो सारे ऑप्शन यहीं पे खत्म हो चुके हैं, फिर भी मैक्सिमम वैल्यू अगर हम निकालना चाहते हैं तो एफ एक्स मैक्सिमम कब होगा, जब आपका डिनोमिनेटर यानी जी एक्स मिनिमम होगा, यानी लॉग बेस टू इधर फोर है ना, मिनिमम वैल्यू इज टू, तो लॉग टू बेस टू कितना हो जाएगा वन। तो अपनी रेंज आ जाएगी हाफ से लेकर वन तक। नेक्स्ट क्वेश्चन में फंक्शन दे रखा है हमें, अल्फा एक नंबर है जो रियल नंबर है और उसको हम एक्स नॉट के बराबर कर रहे हैं। तो एक्स वन का जो पहला वैल्यू होगा वो होगा एफ अल्फा। अगर आप एफ अल्फा देखते हैं यहाँ पे तो कितना मिलेगा हमें, alpha upon one minus alpha, that is your x one. अब एक्स टू कितना है हमारे पास, एक्स टू का वैल्यू है एफ ऑफ एक्स वन यानी f of f of alpha. अगर हम ऐसा करते हैं अल्फा की जगह पे एफ अल्फा पुट करेंगे, that means one upon sorry alpha upon one minus alpha, ये पुट कर दिया हमने अल्फा की जगह पे, थोड़ा सॉल्व करेंगे ऐसे तो क्या बनेगा हमारे पास, ऊपर बनेगा अल्फा और इधर बनेगा one minus alpha minus alpha यानी कि वन माइनस टू अल्फा। ये बनेगा हमारे पास एक्स टू का वैल्यू। अगर हम एक्स थ्री निकालते हैं तो एक्स थ्री क्या होगा हमारे पास, f of f of f of alpha. तो हमारे पास फिर से इस जगह पे अल्फा के प्लेस पे alpha upon one minus alpha put करना पड़ेगा। सॉल्व करने के बाद बनेगा alpha upon one minus three alpha. तो ये मेरा एक्स थ्री था। अगर इसी चीज़ को मैं आगे पैटर्न वाइज लेके जाऊं तो एक्स ट्वेंटी इलेवन आपको दे रखा है, इसके बराबर है। अब एक्स ट्वेंटी इलेवन क्या होगा आपका, इसी को कंटिन्यू अगर रखेंगे तो एक्स ट्वेंटी इलेवन बनेगा हमारे पास alpha upon one minus twenty eleven alpha is equal to कितना है, minus one upon twenty twelve. इसको हमें सॉल्व करना रहेगा कि यहाँ से हम अल्फा का वैल्यू ही निकालना है, सही बात है। तो अल्फा का वैल्यू हम निकालेंगे, इसके लिए थोड़ा सा आगे चल जाते हैं या तो, या फिर यहीं कर देते हैं, चलो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही करना है। 2012 alpha minus one plus twenty eleven alpha, ये उधर जाएगा तो बनेगा सिर्फ alpha is equal to minus D option यहाँ पे आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन में बहुत सारे फंक्शन, कंपोजिट फंक्शन बना के लिखे गए हैं। तो अगर आप स्टार्ट करें तो एफ वन एफ टू पे डिपेंड कर रहा है, एफ टू एफ थ्री पे डिपेंड कर रहा है, एफ थ्री एफ फोर पे डिपेंड कर रहा है, और एफ फोर हमें दिया है कि कितना है। अगर हम इस तरीके से सबसे पहले एफ थ्री बनाएं तो एफ थ्री एक्स क्या बनेगा, one upon twenty thirteen, power में एफ फोर आ जाएगा log twenty thirteen log x twenty twelve, ये बनेगा आपके पास। तो वन अपॉन ट्वेंटी थर्टीन अगर आप जाएंगे यहाँ पे तो सबसे पहले लिख सकते हैं इसे ट्वेंटी थर्टीन का इन्वर्स इस तरीके से बनेगा ये, और इस पावर, इस माइनस वन को हम इसकी पावर में भेज सकते हैं, तो हमारे पास बनेगा twenty thirteen log twenty thirteen. ये इन्वर्स में जाएगा अगर तो लॉग 2012 बेस एक्स का इन्वर्स, तो बेस चेंजिंग थ्योरम से क्या हो जाएगा लॉग 2012 एक्स, ये दोनों फिर से खत्म हो जाएंगे तो क्या बनेगा लॉग 2012 बेस में आ जाएगा, ऊपर एक्स हो गया, फंक्शन एफ थ्री एक्स मिल गया। अब एफ टू एक्स क्या है वो देख लीजिए। तो आपका एफ टू एक्स था 2012 पावर एफ थ्री एक्स कितना था लॉग एक्स बेस 2012, फिर से ये खत्म हो जाएगा, क्या बचेगा एफ टू एक्स का सिंपल सा वैल्यू है एक्स। अब एफ वन एक्स कितना आएगा, वो था two power f two x और एफ टू एक्स का वैल्यू था सिर्फ और सिर्फ एक्स, तो टू पावर एक्स बना। अब हमेशा हमें यहाँ पे बोला गया है कि range of f one x कितना होगा, ये बताया गया है कि range of f one x कितना होना चाहिए। अब उसके लिए मुझे फंक्शन तो दिख गया, पर मुझे अभी यहाँ पे ये भी देखना पड़ेगा कि यहाँ डोमेन क्या है, आप एक्स का वैल्यू क्या क्या पुट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप जाके देखेंगे तो पावर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें प्रॉब्लम यहाँ से मिलेगी कि यहाँ पे हम क्या क्या रख सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये होगा कि आपका एक्स पॉजिटिव होना चाहिए, वन के इक्वल नहीं होना चाहिए बेस को देखने के लिए। वहीं पे लॉग एक्स ट्वेंटी ट्वेल्व इसका पॉजिटिव होना भी ज़रूरी था। अब ये पॉजिटिव कब होगा, जब एक्स का वैल्यू क्या होना चाहिए, वन से बड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे एक्स का वैल्यू आपके पास आएगा वन से बड़ा। तो अगर एक्स का वैल्यू वन से बड़ा होता है तो आपकी मिनिमम वैल्यू यहाँ पे मिल सकती है टू, और मैक्सिमम कहाँ तक जा सकता है ये इनफाइनाइट तक, ये अपना आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में क्या है देखिए आप, सबसे पहले फंक्शन है उसका इन्वर्स हम निकाल सकते हैं बहुत इजीली। सबसे पहले y और x स्वैप करेंगे, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा x log y plus root over one plus y square. Log ले लिया, ई पावर बेस हो जाएगा e power x y plus root one plus y square. Y को भी इधर ले जाओ, स्क्वायरिंग कर देंगे तो ये कुछ इस तरीके से मिलेगा हमें one plus y square. E power x, sorry e power two x हो जाएगा ये, plus y square minus two e power x into y one plus y square, ये कैंसिल हो जाएगा। तो y का वैल्यू हमें मिल जाएगा कुछ, है ना, e power two x minus one is equal to two e power x into y. तो y का वैल्यू मिलेगा या एफ इनवर्स एक्स हमें मिलेगा e power two x minus one upon two e power x, या फिर e power x minus e power minus x divide by ये मिलेगा। अब अगर ऐसा ये मिलता है तो हमें यहाँ पर mod of f inverse x का सोल्यूशन बताना है, e power minus mod x के साथ में बताना है कि e power minus mod x के साथ में इसके कितने सोल्यूशंस हमारे पास में बनेंगे। तो अगर मैं x पॉजिटिव कंसिडर करके चलता हूँ तो e power x minus e power minus x divide by two is equal to यहाँ पे प्लस से खुलेगा ये ई पावर माइनस एक्स बनेगा। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, e power x minus e power minus x two e power minus x बनेगा। यह आ जाएगा three e power minus x is equal to e power x, उधर जाने दो e power two x is equal to कितना आ जाएगा थ्री। तो आपको टू एक्स का वैल्यू मिलेगा एल एन थ्री और एक्स का वैल्यू मिलेगा हाफ एल एन थ्री, जो कि होता है पॉजिटिव, कंसिडर भी किया जाएगा। सिमिलरली एक्स नेगेटिव के केस में भी हम देखेंगे नेगेटिव के केस में ये माइनस से खुलेगा, यानी e power x minus e power minus x divide by two is equal to minus of e power minus x. अब वापस इसे उधर लेके जाओ तो ई पावर एक्स का वैल्यू मिलेगा, ये माइनस टू हो जाएगा, उधर जाके आ जाएगा minus of e power minus x, minus two plus one, हाँ तो ऐसा बनेगा। अब ई पावर एक्स कभी भी negative e power minus x minus x के इक्वल नहीं आ सकता, क्योंकि ई पावर एक्स पॉजिटिव होता है, ई पावर माइनस एक्स भी पॉजिटिव होता है, तो positive can not be equal to negative. तो यहाँ से हमें सोल्यूशन नहीं मिलेगा, तो सिर्फ एक ही सोल्यूशन हमें मिलता हुआ नजर आ रहा है, तो इसलिए हम ऑप्शन दे देंगे ए। नेक्स्ट क्वेश्चन में एफ एक्स हमें दे रखा है, जी एक्स हमें दे रखा है। इस बेसिस पे हमें बताना है कि कौन से कौन सी रेंज ऑफ एफ एक्स होगी, है ना। तो जी एक्स का तो मतलब ही नहीं रहा इसमें। तो रेंज ऑफ एफ एक्स अगर हम देखेंगे सिंपल सिंपल, तो एक्स नेगेटिव के केस में हमारी लाइन है सिर्फ y इक्वल टू एक्स, यानी ये वाली लाइन। उसके बाद पॉजिटिव के केस में लाइन है वन माइनस एक्स, जब जीरो से बड़ा है तब, तो ये लाइन जाएगी कुछ इस तरीके से। तो आपको रेंज मिलेगी माइनस इन्फाइनाइट से लेकर वन तक। ग्राफिकली आप साफ साफ देख सकते हैं इस क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन में हमें जी ऑफ एफ एक्स की रेंज निकालनी है, इसके लिए हमें जी ऑफ एफ एक्स सबसे पहले निकालना पड़ेगा। तो अगर आप फंक्शन के अंदर जी ऑफ एफ एक्स रखेंगे तो ये मिलेगा एफ एक्स का square twice of f x plus three और एफ एक्स। जब एफ एक्स का value less than minus one हो, जब एफ एक्स का वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में हो, और जब एफ एक्स का वैल्यू ग्रेटर देन वन, तो ऐसा कुछ बताया गया है। अब उसके बाद में फंक्शन हमारे पास क्या है, अगर x लेस देन जीरो है तो x होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है तो वन माइनस एक्स होगा। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो अपने पास में एफ एक्स का वैल्यू जब लेस देन माइनस वन होगा तब हमारे पास एफ एक्स का स्क्वायर वाला फंक्शन जो है ये बोला गया है। अब अगर सिंपल ही देखें, अगर एफ एक्स का ग्राफ तो हम बना ही चुके थे पहले भी, है ना, अभी इससे पिछले वाले क्वेश्चन में आपने बनाया होगा। तो यहाँ पर अपने पास ये ग्राफ था इसका। हमें f x less than minus one चाहिए। अब f x greater than one तो कभी भी नहीं हो रहा, तो ये तो पॉसिबिलिटी नहीं है, तो ये वाली डेफिनेशन तो कभी यूज होगी नहीं। अब एफ एक्स माइनस वन से नीचे कब होगा ये हमें देखना पड़ेगा। तो आपका ये एफ एक्स था, माइनस वन कब होगा ये, एक तो माइनस वन पे हुआ और एक वाला वैल्यू यहाँ पे जब हम देखेंगे कि माइनस वन और कब होगा ये, जब एक्स का वैल्यू हम टू डालेंगे तब होगा। तो माइनस वन से पीछे और टू से आगे दोनों जगह पे एफ एक्स का वैल्यू माइनस वन से छोटा रहेगा। तो इस केस के अंदर आप देखेंगे तो एक्स का वैल्यू जब अपने पास माइनस वन से पीछे होगा या फिर एक्स का वैल्यू ग्रेटर देन टू होगा, उस केस में हमारे पास यूज होगा। अब अगर लेस देन माइनस वन हम डालते हैं ना, दोनों अलग अलग डेफिनेशन आएंगी। तो अगर आप x less than minus one डालते हैं तो आपका एफ एक्स जो रहेगा वो रहेगा ये वाला, यानी कि y इक्वल टू एक्स वाला। तो यहाँ पे बनेगा x का स्क्वायर वहीं पे अगर आप x ग्रेटर देन टू डालते हैं तो डेफिनेशन तो यही यूज़ होगी, पर यहाँ पर x ग्रेटर देन टू के लिए कौन सी लाइन आएगी, वन माइनस एक्स, तो ये बनेगा वन माइनस एक्स का whole square x greater than two के लिए। अब बाकी बचा माइनस वन से टू के लिए, जब x माइनस वन से टू होगा तब आपकी ये वाली डेफिनेशन यूज होगी twice of f x plus three, और उसमें आप देखेंगे कि दो अलग अलग चीज़ें आएंगी, अभी इसके अंदर भी अलग अलग चीज़ें आएंगी आपके पास, तो इसको भी अपन ब्रेक कर देते हैं। माइनस वन से जीरो में इस जगह पे आपका ग्राफ होगा, यानी एफ एक्स होगा एक्स, यानी टू एक्स प्लस थ्री बनेगा। और वहीं पे अपने पास में नेक्स्ट जो आएगी दैट मीन्स एक्स का वैल्यू जो आएगा जीरो से लेकर टू तक, उसमें आपकी लाइन आएगी वन माइनस एक्स, तो twice of one minus x plus three, that means हो जाएगा ये फाइव माइनस टू एक्स, ये लाइन बनेगी इस जगह पे। तो अगर आप ये पूरा ग्राफ बनाते हैं, यानी इस पूरे जी ऑफ एफ एक्स का ग्राफ अगर हम बनाएंगे तो आप देखेंगे ये चीज़ को कि अगर मैं यहाँ पर ग्राफ बनाता हूँ, सबसे पहले माइनस वन से पीछे एक्स स्क्वायर है, एक्स ग्रेटर देन टू में वन माइनस एक्स का स्क्वायर है, तो टू पे वैल्यू यहाँ पे भी वन ही आ जाएगी इस तरीके से, दोनों ओपन है अभी तक। एक लाइन बनेगी टू एक्स प्लस थ्री जो माइनस वन से जीरो के बीच में होगा, तो माइनस वन पे वैल्यू होती है टू एक्स प्लस थ्री की वन होती है, सही बात है। जीरो पे वैल्यू आ जाएगी थ्री, तो ये लाइन बना दी हमने। और नेक्स्ट लाइन है five minus two x, two पे वैल्यू यहाँ पे इसकी भी आ जाएगी वन, तो इस तरीके का कुछ ये ग्राफ बनेगा। तो अगर आप देख पा रहे हैं तो मिनिमम वैल्यू आपको यहाँ दिखाई देगी वन और मैक्सिमम वैल्यू आपके पास जाएगी इनफाइनाइट। तो ग्राफ सहित इसका आंसर हम बता चुके हैं। फंक्शन हमें दे रखा है और उसके बाद पूछा गया कि इनमें से करेक्ट कौन सा है, पर यहाँ पे देखा जाए तो सिर्फ वैल्यूज ही दे रखी हैं आपके पास। तो अगर मैं वैल्यू वाइज ही अगर जाता हूँ तो हमारे पास यहाँ पे ये बोला नहीं गया फ्रैक्शनल पार्ट है, तो हम उसको नॉर्मल ब्रैकेट ही मान के चल रहे हैं। तो हमारे हमारे पास क्या क्या रहेगा, सबसे पहले f of three by two हम निकालेंगे यहाँ पे ना, एफ थ्री बाई टू इस डेफिनेशन में मिलेगा हमें जीरो से टू वाली में, तो थ्री बाई टू का स्क्वायर आ जाएगा अपने पास नाइन बाई फोर, ठीक है। अब ये वापस आ जाएगा फंक्शन में f of nine by four, अब नाइन बाई फोर कहाँ जाएगा, टू से बड़ा होगा तो इस जगह जाएगा, तो ये बनेगा two into nine by four minus three, that is nine by two minus three. LCM ले लेंगे तो आ जाएगा थ्री बाई टू फिर से। अब फिर से थ्री बाई टू पास वापस वहीं जाएगा वो, है ना, क्योंकि वापस से अपने पास ये फंक्शन जा रहा है एफ में, तो ये एफ थ्री बाई टू के बराबर होगा, सही कहा गया है, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। सिमिलरली हम यहाँ पे बी भी चेक करेंगे कि f of five by two check करेंगे सबसे पहले कितना है, फाइव बाई टू जाएगा आपका इस डेफिनेशन में, यहाँ रखा हमने, ये कैंसिल कितना मिलेगा टू। अब ये वाला काम खत्म, अब इस फंक्शन के अंदर जाएगा टू। अब फंक्शन में टू पे एग्जैक्ट वैल्यू कितनी आ रही है, वापस से उसी जगह जाएगा two into two minus three, that is आएगा वन। अब इसका वैल्यू भी आ चुका वन। अब एफ के अंदर अगर वन जाएगा तो फंक्शन में वन जाने पे कहाँ किस डेफिनेशन को यूज़ करोगे, एक्स स्क्वायर को, दैट मीन्स ये वैल्यू आएगी वन। तो ये पूरा वैल्यू हो गया one plus one that is two. F five by two का वैल्यू भी कितना था टू, तो ये भी हो गया करेक्ट। सिमिलरली सी ऑप्शन भी चेक करेंगे। सी ऑप्शन में ये तो हो गया अपना ए ऑप्शन, ये हो गया बी ऑप्शन। अगर हम सी ऑप्शन चेक करते हैं, देखो एफ ऑफ वन चाहिए तो एफ ऑफ वन वैसे भी निकाल चुके थे, वन आएगा। फिर से वो एफ के अंदर जाएगा तो फिर से वन ही रहेगा, तो एफ ऑफ एफ वन भी वन ही रहेगा। सामने कौन है, एफ वन वन, तो ये भी करेक्ट हो गया। डी नन ऑफ दीज है तो वो करेक्ट हो नहीं सकता, तो ए बी सी इसके करेक्ट आंसर हमें मिलेंगे। हमें इस फंक्शन की रेंज निकालनी है। रूट से अगर अंदर देखोगे तो एक सिंपल एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, तो इसको हम लिख देते हैं यहाँ पर eight one minus cos two theta by two, double angle में चेंज कर देंगे सभी को, four times one plus cos two theta by two minus four sine two theta. जब ये बनाते तो यहाँ पे बनेगा अपने पास four minus four cos two theta plus two plus two cos two theta minus four sine two theta. तो यहाँ से बनता है अपने पास सिक्स प्लस, सॉरी माइनस आएगा, six minus two cos two theta minus four sine two theta, ये अपने पास बन रहा है। इसके अगर मैं रेंज निकालूंगा तो root two square plus four square that is root twenty आएगी। तो ये बनेगा सिक्स माइनस रूट ट्वेंटी या फिर six minus two root five, इसका highest value, sorry lowest value, और मैक्सिमम वैल्यू कितना आ जाएगा six plus two root five, ये इसका वैल्यू आएगा। अब ये सब रूट के अंदर है ना, तो आपको ये रूट के अंदर बताना पड़ेगा वैल्यू। अब सिंपल सी बात है, हमने इलेवंथ में देखा होगा six minus two root five को क्या लिख सकते हैं हम, रूट फाइव माइनस वन का स्क्वायर, ये हो जाएगा रूट फाइव प्लस वन का स्क्वायर। तो सिंपल सा ये बात बनेगा रूट फाइव माइनस वन का स्क्वायर रूट फाइव प्लस वन का स्क्वायर, तो स्क्वायर हट जाएगा, दैट मीन्स ये भी करेक्ट हो जाएगा। ये हमने निकाले रखा था सी ऑप्शन, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। तो ए और सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हमें मिलेंगे।
अब इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले मॉडुलस फंक्शन है, जिस तरीके से मॉड डिफाइन करते हैं वैसे ही करेंगे सबसे पहले। तो फंक्शन अगर हम डिफाइन करते हैं और अगर मैं x का वैल्यू सबसे पहले माइनस थ्री से कम मानता हूँ तो सभी नेगेटिव से खुलेंगे सारे ही मॉड, तो ये भी नेगेटिव होगा, तो माइनस एक्स प्लस थ्री, ये प्लस से खुलेगा, मतलब माइनस माइनस प्लस, ये भी माइनस माइनस प्लस और ये माइनस, तो एक्स तो कैंसिल हो जाएगा। कांस्टेंट में क्या बचेगा, यहाँ से आएगा माइनस थ्री, यहाँ से आएगा अपने पास प्लस वन यानी कि माइनस टू, यहाँ से फिर से वही यानी कि फिर से माइनस थ्री, और यहाँ पे अपने पास मिलेगा ये भी माइनस से खुलेगा तो माइनस थ्री प्लस थ्री यानी कि zero. X less than minus three पे जो अपना फंक्शन बनेगा वो ज़ीरो बनेगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है अपने पास माइनस थ्री से लेकर, अच्छा इसमें इन्फाइनाइट वगैरह पूछा है क्या, तो इतना ज़रूरत भी नहीं है देखो, है ना। एक काम अपन सिंपल करते हैं, x less than minus three पे नेगेटिव जाएगा। अब आपको पता हो कि जब मैं अगर x का वैल्यू अगर मैं थ्री से बड़ा डालता हूँ इस तरीके से, अगर तीन से बड़ा अगर मैंने वैल्यू डाला इस जगह पे, तो उस केस के अंदर सारे पॉजिटिव से ओपन होंगे, तो फिर से x अपना कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे प्लस से आएगा यानी कि three minus one plus one minus three, तो ये अपने पास फिर से मिलेगा, है ना। तो ये आ जाएगा ज़ीरो उस केस में भी, जब तीन से बड़ा होगा तब भी। अब हमें देखना है कि बीच में क्या हो रहा होगा, यानी कि माइनस थ्री से माइनस वन में, माइनस वन से वन में और वन से थ्री में, तो वहाँ पे अपने पास मेन चीज़ आएंगी। तो जब x का वैल्यू अगर माइनस थ्री से लेकर अगर मैं जाता हूँ वन तक, माइनस थ्री से वन में अगर मैं जाऊँगा तो mod of x plus three plus से खुलेगा, बाकी दोनों माइनस से खुलेंगे खुलेंगे, तो ये बनता है। तो इसको अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो मुझे यहाँ पे मिलेगा two x, three one four ये ख़त्म हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री यानी सिक्स। वहीं पे अगर मैं x का वैल्यू वन से लेकर, सॉरी माइनस थ्री से माइनस वन ले जाता हूँ, माइनस वन से लेकर वन तक लेके जाता हूँ, उस केस में क्या होगा कि ये वाला जो है आपका प्लस से खुलेगा, ये वाला भी प्लस से खुलेगा, ये वाला भी माइनस से खुलेगा, और ये वाला जो है ये भी अभी खुलेगा माइनस से। तो यहाँ पे भी x सारे कैंसिल हो जाएंगे, three minus one two, one and three four, ये इस तरीके से मिलेगा। वहीं पे इसको ओपन करते हैं वन से लेकर थ्री तक, इसमें ओपन करेंगे तो ये अपना प्लस से खुलेगा, ये भी प्लस से खुलेगा, ये भी प्लस से खुलेगा, और ये माइनस से खुलेगा। इस केस में आ जाता है माइनस एक्स और कांस्टेंट में आएगा three minus one two plus one three plus three six, ये बनेगा। तो अगर मैं इस पूरे का ग्राफ बनाऊं तो अपने पास सबसे पहले माइनस थ्री से माइनस वन में लाइन बन रही है टू एक्स प्लस सिक्स, उससे पहले था ज़ीरो, तो पहले तो था ज़ीरो, फिर माइनस थ्री के बाद लाइन बनी two x plus six, minus three से माइनस वन तक, तो माइनस वन पे वैल्यू आ जाएगी फोर, ये माइनस वन पे वैल्यू आ गई फोर। उसके बाद लाइन बनी फोर, ये माइनस वन से वन तक कांस्टेंट थी इस तरीके से। फिर वन से लेकर थ्री तक जो लाइन बनी थी वो बनी थी माइनस एक्स प्लस सिक्स, तो ये थ्री पे वैल्यू आ जाएगी इसकी, आ, वन से लेकर थ्री तक बन रहा था ना ये वैल्यू जो भी अपने पास था, एक बार चेक कर लेते वापस कि जो भी था वो सही था नहीं था। तो एक्स एक्स और एक्स ये तो हो जाएगा अपने पास में माइनस का एक्स, नहीं माइनस का टू एक्स बनेगा, क्योंकि वन डालने पे फोर आना चाहिए था, तो वन डालने पे फोर आ रहा है अब। और उसके बाद में अगर यहाँ थ्री डालता हूँ तो मुझे मिलेगा ज़ीरो फिर से, तो थ्री पे वापस से ज़ीरो आ जाएगा और उसके बाद लाइन कौन सी है, वाई इक्वल टू ज़ीरो। तो ये आपका ग्राफ बनेगा इस फंक्शन का। अब इस ग्राफ में आप साफ देख सकते हैं कि इसका मिनिमम वैल्यू ज़ीरो है, मैक्सिमम वैल्यू फोर है। तो आपका मैक्सिमम वैल्यू हो गया फोर, रेंज गलत दे रखी है। F x equal to four अगर आप लाइन बनाते हो तो इन्फाइनाइट बार कट करेगी, माइनस वन से वन तक के सोल्यूशन आएंगे, तो ये भी करेक्ट है। और f x equal to zero के भी इन्फाइनाइट सोल्यूशन होंगे बिकॉज यहाँ पर इन सब जगह पर वो लाइन कट करेगी, थ्री से इन्फाइनाइट तक भी और माइनस इन्फाइनाइट से माइनस थ्री तक भी। तो हमारे पास इन्फाइनाइट पॉइंट्स पर ऐसा काम होगा। अब इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है हमें, फ्रैक्शनल पार्ट दे रखा है टू बाई थ्री है, और इसके अंदर आप साफ तौर से देखें कि बॉक्स के अंदर अगर हम देखेंगे तो एक फ्रैक्शनल पार्ट खुल रहा है और इस फ्रैक्शनल पार्ट के अंदर फिर से क्या है, इंटीजर। फ्रैक्शनल पार्ट के अंदर इंटीजर होने का कोई मतलब होता नहीं, क्योंकि हम जानते हैं कि fractional part of x plus integer is equal to fractional part of x. तो इस इंटीजर को आप डायरेक्टली गायब कर सकते हैं, तो हमारे पास क्या बचेगा, बॉक्स ऑफ एक्स प्लस सिर्फ फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स बचेगा, और ये वैल्यू जो है हमारे पास में फाइव के इक्वल आएगी, और वहीं पर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का वैल्यू दे रखा है टू बाई थ्री, तो ये भी हमें दिख जाएगा कि box of x plus two by three का जो वैल्यू है वो हमारे पास किसके इक्वल आ रहा है, फाइव के इक्वल हमारे पास में आ रहा है। तो box of x plus two by three five के इक्वल होगा, दैट मीन्स कि x plus two by three का वैल्यू होगा वो बिलोंग करेगा फाइव से लेकर सिक्स तक। वहीं पे अगर मैं टू बाई थ्री माइनस कर देता हूँ तो x का वैल्यू बिलोंग करेगा या x का वैल्यू बिलोंग करेगा five minus two by three, that means कितना हो जाएगा ये थर्टीन बाई थ्री से लेकर सिक्सटीन बाई थ्री तक।
अभी आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है कि अगर ये x है और फ्रैक्शनल पार्ट कितना दे रखा है, टू बाई थ्री दे रखा है, तो इस इंटरवल में जो अगर आप सिंपली ऐसा देखें 4.33 से लेकर 5.33 तक है, तो अगर x आपका इस इंटरवल में बिलोंग करेगा तो कौन सा ऐसा वैल्यू है जिसका फ्रैक्शनल पार्ट टू बाई थ्री हो, तो आप सिंपली देख पाएंगे four plus two by three, that means आपका x होना चाहिए four plus two by three, that is fourteen by three. तो आपका x हो जाएगा fourteen by three, box of x हो जाएगा, इसका बॉक्स लेंगे तो आ जाएगा फोर, बाकी b और c हो जाएंगे गलत। इस क्वेश्चन में फंक्शन दे रखा है वन से फाइव से लेके वन से फाइव तक है, फंक्शन है वन वन फंक्शन है और सेटिस्फाइंग फॉलोइंग कंडीशंस। तो f x equal to x plus one दे रखा है, इफ एंड ओनली इफ अगर x इवन हो तभी ऐसा पॉसिबल है। दैट मीन्स कि अगर मैं वन टू थ्री फोर करता हूँ और फाइव भी है, अगर मैं मैपिंग यहाँ पे बनाऊँ तो बड़ा सिंपल सा काम ये रहेगा कि अगर मैं फंक्शन में x इवन डालता हूँ तभी वो x प्लस वन के इक्वल जाना चाहिए, अदरवाइज नहीं जाना चाहिए। तो अगर मैं एफ वन डालता हूँ तो टू नहीं आना चाहिए था, पर वहीं पे फंक्शन में अगर मैं टू पुट करूँगा तो क्योंकि इवन डाला है मैंने तो वो थ्री के इक्वल जाएगा, एफ फोर फाइव के इक्वल जाएगा, ये हमें पता ही है, है ना। और ऐसा सब, ऐसा सिर्फ जब होगा जब फंक्शन में एक्स इवन डाला जाए। तो एफ वन जो है आपका वो टू पे नहीं जा सकता, कहने का मतलब ये है। अब हमसे पूछा गया कि एफ वन में अगर टू नहीं जा सकता है और ये बोला गया है कि क्या-क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है, तो अगर आप टू देखेंगे तो आपका वन का वैल्यू टू में नहीं जा सकता है because f x equal to x plus one जब भी होगा जब एक्स इवन होगा तब। तो एफ इनवर्स टू का वैल्यू वन नहीं हो सकता है, ना ही टू हो सकता है क्योंकि फंक्शन वन वन बोला गया है। तो ना एफ इनवर्स टू का वैल्यू क्या क्या नहीं हो सकता ये जान लेते हैं। ये वन नहीं हो सकता है, टू नहीं हो सकता है और फोर नहीं हो सकता है क्योंकि सारे ऑलरेडी मैच्ड हो चुके हैं। तो क्या क्या हो सकता है, बच्चे दो ही हैं, तीन या पाँच, तो दो ऑप्शन जाएंगे, तीन और पाँच, बी और सी। इस क्वेश्चन में वैसे बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये सिर्फ ट्रू बताना है कि एफ ऑफ जी एक्स जहाँ डिफाइन है, ये भी चेक नहीं करना है कि डिफाइन है या नहीं है। सिंपली आप तो अपना जैसे आप एफ ऑफ जी एक्स निकालते हैं वैसे निकालते जाना। मैं एग्जाम्पल के लिए एक चेक करके बता देता हूँ कि अगर मैं फंक्शन में ई पावर एक्स डाला हुआ है, और आई होप कि आप इस वजह से वीडियो ना देख रहे हो कि इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना पड़े, तो आई होप कि सभी ने इस क्वेश्चन को कर लिया। तो ये हमेशा एक्स ही बनेगा। तो इस तरह से सभी अगर आप एफ ऑफ जी एक्स लेंगे तो वो एक्स बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, ये आपको चेक करना पड़ेगा सिंपली। तो आप यहाँ पे कंपोजिट फंक्शन लेके काम कर सकते हैं।
अब इस क्वेश्चन में देखो आपको गलत मतलब नहीं निकालना है, यहाँ आपस में डोमेन रेंज सेम का नहीं बोला गया है, ये बोला गया है कि ऐसे फंक्शन बताने हैं जिनकी डोमेन और रेंज, मतलब अगर कोई फंक्शन एफ एक्स है तो उसका डोमेन निकालेंगे, रेंज निकालेंगे और वो सेम आने चाहिए, ये पूरा बात है यहाँ पे। तो अगर इसे फंक्शन पहला वाला है एफ एक्स, तो इसका अगर मैं डोमेन निकालूँ तो क्या आएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर का value greater than equal to zero, तो एक्स का वैल्यू आएगा माइनस वन से वन, ये इसका होगा डोमेन। पर अगर वही रेंज की बात करूंगा इसकी कि रेंज क्या जाएगा, सिंपली आप देखोगे तो y equal to root one minus x square है, इसको आप ग्राफ बनाओगे तो कुछ इस तरीके का जाएगा, है ना, सर्कल बनता है, हाफ सर्कल। तो इसका रेंज भी कितना है, जीरो से लेकर वन तक है। तो यहाँ पे अपने पास में जो डोमेन है वो माइनस वन से वन है, पर रेंज जीरो से वन है, तो दोनों इक्वल नहीं है, तो ये करेक्ट नहीं होगा। वहीं पे आता है वन अपॉन एक्स, अगर आप इसके बारे में देखेंगे तो यहाँ पर डोमेन क्या होगा इसका, सारी वैल्यू हो सकती है पर जीरो नहीं हो सकता, बी ऑप्शन। वहीं पे अगर रेंज देखेंगे तो रेंज भी इसका ऐसा ही रहेगा, क्योंकि रेंज भी अगर निकालोगे तो सेम वही तरीका हो गया कि एक्स को वाई के टर्म्स में लिख दिया, अब वाई भी क्या नहीं हो सकता, जीरो नहीं हो सकता। तो रेंज और डोमेन दोनों इसके सेम आते हैं, तो ये ऑप्शन करेक्ट हो गया। सिमिलरली यहाँ पे देखोगे रूट ऑफ एक्स, डोमेन क्या होगा, ऑल वैल्यूज नॉन नेगेटिव, और इसका रेंज भी क्या होगा, नॉन नेगेटिव वैल्यूज, तो ये भी करेक्ट हो गया। सिमिलरली आता है रूट फोर माइनस एक्स, तो इसका डोमेन आ जाएगा अपने पास four minus x greater than equal to zero, तो एक्स का वैल्यू अपने पास में आ जाएगा less than equal to four, ये इसका वैल्यू आएगा। तो अगर आप इसका डोमेन देखेंगे तो x less than equal to four है, और रेंज देखेंगे इस जगह पे तो रेंज आ जाएगी इसकी रूट फोर माइनस एक्स था तो ऑलवेज पॉजिटिव तो होगा ही होगा, तो जीरो से तो बड़ा होगा ही, पर हाईएस्ट वैल्यू अगर आप देखेंगे, जब चार डालेंगे जब जीरो आएगा, मिनिमम डालेंगे अगर मान लो अगर हमने, अ, माइनस में कुछ नेगेटिव वैल्यू डाल दी बहुत बड़ी, कोई भी माइनस इन्फाइनाइट, तो ये प्लस इन्फाइनाइट भी चला जाएगा। तो रेंज इसकी जीरो से इन्फाइनाइट है, domain less than equal to four है, तो मैच नहीं कर रहे हैं, तो ये करेक्ट नहीं जाएगा। अब इस क्वेश्चन में क्वाड्रेटिक दे रखी है और हमें एफ मॉड एक्स और सारे कॉम्बिनेशन पूछे हैं ग्राफ के। तो पहले फंक्शन अगर हम बनाते हैं ग्राफ का, मतलब क्वाड्रेटिक बनाते हैं सॉरी, तो इसमें यहाँ पे हमारे पास में ऐसा कुछ बनेगा, रूट्स आ जाएंगे अपने पास माइनस वन और माइनस टू और माइनस वन पे। अगर मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या पूछा गया है, एफ मॉड एक्स काफ़ी बार पूछा गया है, तो एफ मॉड एक्स बनाता हूँ तो अपना पॉजिटिव वाला एज इट इज़ रहेगा, जीरो पे वैल्यू टू थी और ये वाली वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा एज इट इज़, तो जीरो पे वैल्यू टू आएगी, है ना। तो पॉजिटिव का रिफ्लेक्शन नेगेटिव साइड में हमने ले लिया एफ मॉड एक्स के लिए। तो अब f mod x equal to two, अब वाई इक्वल टू टू अगर मैं लाइन बनाता हूँ एक यहाँ पर, तो ऐसी बनेगी वो लाइन, और वो इस ग्राफ को क्लियरली कट करते हुए नजर आ रही है सिर्फ एक पॉइंट पे, तो ए सही और बी गलत। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास में ग्राफ जो पूछा गया है वो ग्राफ पूछा गया है एफ एक्स का मॉड। अब एफ एक्स का मॉड लगाऊंगा, दैट मीन्स ऐसा कुछ बनेगा ये ग्राफ। अब इस वर्टेक्स का वैल्यू भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा अगर हमें साइन देखना है तो यहाँ पर। तो वर्टेक्स अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो आपको, अ, वर्टेक्स का वैल्यू कितना आएगा पहले निकाल के देख लेते हैं। Minus D by four S है, तो बनेगा minus one my sorry minus three का स्क्वायर यानी कि nine minus eight divide by four, तो ये आता है अपने पास में माइनस का वन बाई फोर। ऊपर मॉड में चला जाएगा तो आ जाएगा वन बाई फोर। तो ये जो वैल्यू आ रही है ये है वन बाई फोर और एक्स कोऑर्डिनेट है minus three by two comma one by four. तो अगर मैं एक लाइन बनाता हूँ जो पॉइंट वन टू फाइव है यानी कि वन बाई एट, तो y equal to one by eight वाली जो लाइन बनेगी वो इसके नीचे से बनेगी इस तरीके से, और इसको चार बार कट करते हुए नजर आएगी। तो ये वाला ऑप्शन भी करेक्ट जाता है। फिर आता है नेक्स्ट वाले ऑप्शन के लिए हमें कुछ अलग ग्राफ बनाना पड़ेगा फिर से। ये है एफ मॉड एक्स का मॉड, पर अगर आप एफ मॉड एक्स लेते हैं और उसका मॉड बनाते हैं तो कोई चेंज नहीं आएगा, तो आपको यही ग्राफ बनाना पड़ेगा। और अगर मैं यहाँ f mod x equal to point one two five लूँगा तो लाइन बिल्कुल नीचे बनेगी और उसको एक बार भी कट नहीं करेगी। तो डी ऑप्शन भी हमारा हो जाता है गलत। हम्म, अ, इस क्वेश्चन के अंदर देखो सबसे पहले क्या है कि हम यहाँ पे देखेंगे कि, अ, हमारे पास जो फंक्शन क्वेश्चन दिया हुआ है, एक मिनट, हाँ, तो इस क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले एफ टेन प्लस एक्स दे रखा है एफ टेन माइनस एक्स के इक्वल। तो अगर मैं यहाँ पर एक्स के प्लेस पे एक्स प्लस टेन पुट कर देता हूँ तो ये बन जाएगा f of x plus twenty या twenty plus x equal to f of ten minus x plus ten. तो ये पूरा बन जाएगा f x plus twenty is equal to, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास, अ, एफ ऑफ माइनस एक्स, ये मिलेगा।
वहीं पे अगर इसी आ, इसी इक्वेशन में अगर हमने x की जगह पे x माइनस टेन डाल देते हैं तो ये बन जाएगा f x is equal to x minus ten डालने के बाद ये बन जाएगा एफ ट्वेंटी माइनस एक्स। तो यहाँ पे एफ एक्स का वैल्यू है एफ ट्वेंटी माइनस एक्स के इक्वल और एफ एक्स प्लस ट्वेंटी का वैल्यू है एफ ऑफ माइनस एक्स के इक्वल, और दोनों के बीच में रिलेशन दे रखा है कि यहाँ पर ये माइनस के इक्वल है। दैट मीन्स के अगर आप f of twenty plus x देखेंगे तो वो है एफ माइनस एक्स के इक्वल और एफ ट्वेंटी माइनस एक्स है माइनस एफ एक्स के इक्वल, तो ये फंक्शन बन जाएगा यहाँ से ऑड। तो फंक्शन है आपका ऑड, दैट मीन्स के इवन वाले दोनों क्वेश्चन हो गए खत्म। अब बस पीरियोडिक चेक हमें करना है यहाँ पे कि पीरियोडिक किस तरह से चलेगा ये। तो एफ एक्स प्लस ट्वेंटी हमें दिखा है यहाँ पर और इस तरीके से हम चला रहे हैं इसको। तो अगर मैं यहाँ पर एक्स इस, इस इक्वेशन में एक्स की जगह रख देता हूँ एक्स प्लस ट्वेंटी, तो बन जाएगा f x plus forty is equal to minus of f x plus twenty रखने के बाद यहाँ बचेगा माइनस ऑफ एक्स। अब बिकॉज ये ऑड फंक्शन है तो बनेगा ये minus of f x, that means f x plus forty is equal to कितना आ जाएगा एफ एक्स। दैट मीन्स हमारे पास इसका पीरियड हो जाएगा फोर्टी, तो फंक्शन हो जाएगा पीरियोडिक और ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर मिलेगा। अब इस क्वेश्चन के अंदर दे रखा है हमें कि एफ एक्स जो है मैक्सिमम ऑफ दीज फंक्शन है, चार फंक्शन दे रखे हैं, इनमें से जो भी मैक्सिमम होगा वो लेना पड़ेगा। तो एफ एक्स क्या होगा फिर बाकी सभी ऑप्शंस में पूछा गया है। सबसे पहली बात, इनमें से जो भी मैक्सिमम होगा वो बात करी जाएगी। तो अगर आप ऑप्शन वाइज जाएंगे तो x less than equal to minus one है, तो अगर एक्स, एक्स माइनस वन से छोटा होगा तो उसकी पावर फोर जो होगा सबसे बड़ा होगा, ये मैं ऑलरेडी पता है, तो ए ऑप्शन डायरेक्टली क्लिक हो जाता है। उसके बाद आता है एक्स स्क्वायर बड़ा होगा फिर माइनस वन से लेके जीरो के बीच में। तो अगर आप एक्स को माइनस वन से लेके जीरो के बीच में लेके जाएंगे तो ये चीज़ ऑलरेडी क्लियर है कि आपका एक्स और एक्स क्यूब ये दो फंक्शन जो होंगे ये नेगेटिव होंगे, तो इनकी वैल्यू छोटी आएगी। वहीं पे एक्स स्क्वायर और एक्स पावर फोर क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे। अब आप माइनस वन से जीरो के बीच में कोई वैल्यू है तो जितनी पावर ज़्यादा लगाओगे उतना वैल्यू कम होता जाएगा, तो बड़ा वैल्यू कौन सा होगा, एक्स स्क्वायर, तो ये वाला भी ठीक है। उसके बाद आगे जाते हैं हम सी, जहाँ पे एफ ऑफ हाफ का वैल्यू पूछा गया सी और डी दोनों में। तो अब अगर आप जीरो से वन के बीच में जाएंगे तो आपके लिए सबसे कम पावर क्या होगी, एक्स पावर वन, और सारे पॉजिटिव भी होंगे, इसलिए यहाँ पर एफ एक्स जो होगा मैक्सिमम होगा जब आपके पास फंक्शन एक्स के इक्वल रहेगा। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, डी वाला इनकरेक्ट हो जाता है। अब इस क्वेश्चन में एक sine power six x plus cos power six x दिया है और हमारे पास इसका रेंज पूछा गया है, इंजेक्टिव फंक्शन के बारे में बोला गया है और एफ एक्स जीरो से वन है, मतलब दो रेंज के क्वेश्चन है और बाकी f x equal to zero का नो सोल्यूशन ये पूछा गया है। सबसे पहले एफ एक्स हम देखते हैं, तो ये a cube plus b cube अगर इसको बनाए तो ए कितना हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स, बी हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, तो ये बन जाएगा a plus b that is one sine square x plus cos square x multiply by A square plus B square plus sorry minus A B. तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास minus sine square x cos square x. ठीक है, इस तरीके से बनेगा ये। उसके बाद में इसको फिर से लिख देंगे हम ए प्लस बी का whole square that is sine square x plus cos square x का whole square minus two sine square x cos square x जो यहाँ इससे मिलके minus three sine square x cos square x बन जाएगा। अब यहाँ पर अपने पास आता है sine square x plus cos square x का होल स्क्वायर यानी कि one minus three sine square x cos square x. अब इसको आप फिर से फोर का मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो one minus three by four ये बन जाएगा four sine x cos x का four sine square x cos square x that mean sine two x का होल स्क्वायर। अगर आप इसका मिनिमम वैल्यू देखेंगे तो आएगा one minus three by four, that means आपका मिनिमम वैल्यू आ जाएगा वन बाई फोर। मैक्स के लिए ये वैल्यू हो सकता है आपके पास जीरो, तो वन माइनस जीरो यानी कितना हो जाएगा वन। तो इसकी रेंज हो जाएगी वन बाई फोर से लेकर वन तक। दैट मीन्स ये कभी भी फंक्शन जीरो के इक्वल नहीं आएगा, तो कभी भी ये फंक्शन जीरो के इक्वल नहीं आएगा, है ना। F x equal to zero has no solutions. ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन जाएगा। अब इस वाले क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कि फंक्शन है दे रखा है मैं एफ एक्स और जी एक्स, तो कौन सा इसमें से करेक्ट है, ट्रू है, ये पूछा गया है। तो यहाँ पे एक सिंपल सी बात करेंगे हम सबसे पहले कि एफ प्लस जी मतलब फंक्शन को ऐड करना है F one plus G one, तो F one plus G one बस हमें करना है। तो एफ वन का हम जाएगा हमारे पास इस वाले डेफिनेशन में वन डाला हमने तो कितना आ जाएगा one minus three plus four यानी कि टू। जी फंक्शन में वन डाला हमने तो यहाँ जाएगा तो कितना आ जाएगा सेवन, तो कितना आ जाएगा वैल्यू नाइन। तो इसी तरीके से हमें सबको सॉल्व करना है। F minus G three point five मतलब F three point five minus G three point five, तो थ्री पॉइंट फाइव पुट करते हैं यहाँ पे, तो थ्री पॉइंट फाइव यहाँ पुट किया तो कितना जाएगा ten point five minus G of three point five put करेंगे तो यहाँ पे पुट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा nine point five that is equal to one, तो ये भी करेक्ट आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है F into G, that means F zero into G zero, ये सी ऑप्शन आ गया। इसमें आप जीरो डालोगे तो ऊपर वाले में जाएगा दैट इज़ फोर, और यहाँ जीरो डालोगे तो यहाँ जाएगा into six that is twenty four, तो ये भी करेक्ट है। और लास्ट में आता है F five upon G five, तो एफ फाइव का वैल्यू यहाँ पे ऊपर दिखेगा हमें ट्वेल्व, और यहाँ पे वैल्यू डालोगे फाइव तो कितना जाएगा twenty five plus thirty, twenty five plus five plus two that is thirty two, four से डिवाइड हो जाएगा that means three by eight. तो जस्ट उल्टा लिखा है, है ना, तो ये काम यहाँ पर नहीं होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मैच द कॉलम का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आ, कुछ चीज़ों के या कुछ फंक्शन के रेंज पूछे और यहाँ से हमें मैचिंग करवाना है। सबसे पहला हमारे पास है ये वाला फंक्शन, इसको आप तोड़ सकते हैं। इसको आप इस तरीके से लिख दें कि cos square x plus cos square cos x plus two, उसको लिख देंगे हम cos square x plus cos x plus one divide में cos square x plus cos x plus one plus one, ठीक है। तो इसको अगर हम तोड़ देते हैं तो यहाँ पे बनेगा one plus one upon cos square x plus cos x plus one. यहाँ पे भी मैं होल स्क्वायर क्रिएट कर सकता हूँ, परफेक्ट स्क्वायर क्रिएट कर सकता हूँ। उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे one plus one upon cos x plus half का स्क्वायर बनेगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे चाहिए होगा, इसको लिख देंगे वन को one by four plus three by four. तो अगर मुझे इस एफ एक्स की आ, हमें यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो एफ एक्स का मैक्सिमम वैल्यू कहाँ मिलेगा, जब हमारे पास ये पूरा ज़ीरो हो जाए, that means one upon three by four, that is four by three. और अगर मुझे मिनिमम वैल्यू चाहिए तो मुझे इस डिनोमिनेटर को मैक्सिमम करना पड़ेगा। तो डिनोमिनेटर मैक्सिमम हो सकता है जब कॉस एक्स वन हो जाए, यानी वन प्लस हाफ यानी थ्री बाई टू का square, that is one plus one by four, sorry nine by four plus three by four. तो ये बन जाता है आपके पास one plus one by three, यानी सॉरी कुछ और मिलेगा ना यहाँ पे, one plus four by three पहले था, हाँ यहाँ पे वन एक और था, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका सेवन बाई थ्री, यहाँ पे आ जाएगा four by three, one already added था। तो यहाँ से ये किससे मैच हो जाएगा, फोर बाई थ्री से seven by three, second option से मैच। उसके बाद क्यू वाला ऑप्शन दे रखा है इस तरीके से, तो अगर आप यहाँ a plus b a minus b लगा दें तो काफ़ी ईजी हो जाएगा। That means cos x minus sine x upon one upon three cos x plus sine x. पर ध्यान हमें देना पड़ेगा कि कॉज एक्स भी greater than equal to zero होना चाहिए और साइन एक्स भी greater than equal to zero होना चाहिए, यानी कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में हमें इसका रेंज निकालना पड़ेगा बिकॉज ऑफ द डोमेन। अब यहाँ पे अगर आप कॉज एक्स का डिवाइड कर दो पूरे में तो ये बन जाएगा one minus tan x upon one plus tan x. तो ये पूरा बन के आता है one by three tan pi by four plus x. और यहाँ पे जो एक्स है वो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, ये हमें देखना पड़ेगा। तो वन बाई थ्री अपने पास टेन अपने पास फर्स्ट क्वाड्रेंट में, दैट मीन्स कि आपके पास जो pi by four plus x का वैल्यू होगा ये पाई बाय फोर से लेकर थ्री पाई बाय फोर के बीच में जाएगा, और वन थर्ड भी यहाँ पे लगा है। तो अगर आप टेन एक्स का ग्राफ बनाते हैं पाई बाय फोर से थ्री पाई बाय फोर के बीच में। तो ये पाई बाय फोर से पाई बाय टू बन गया और पाई बाय टू से लेकर थ्री पाई बाय फोर तक ऐसा बन गया। तो इसकी रेंज इस तरीके से बनेगी, है ना, one by one third of this जो भी हमारे पास में आता है। तो यहाँ पर हमें इसका रेंज ही पूछा गया है, बिल्कुल सही बात है। तो tan pi by four sorry minus x बनेगा यहाँ, tan pi by four minus x बनेगा। तो ये माइनस पाई बाय फोर से लेकर प्लस पाई बाय फोर के बीच में रेंज बनेगी। तो थोड़ा आगे तक कर देते हैं इसको, ये जाएगा। तो ये आपका माइनस पाई बाय फोर हो गया और ये प्लस पाई बाय फोर हो गया। इस बीच में आपको रेंज चाहिए तो आ जाएगा माइनस वन से लेकर वन के बीच में, और अपॉन में थ्री भी लगा हुआ है, है ना। तो अपने पास वैसे भी अपना ये फोर्थ क्वाड्रेंट में जा नहीं सकता, तो जीरो से लेके वन बाई थ्री तक के बीच में ये रहेगा। उसके बाद आगे चलते आर वाले ऑप्शन में क्या दे रखा है, इस तरीके से कोई फंक्शन है और यहाँ पर क्या आ जाएगा अपने पास, अगर मुझे इसका मिनिमम वैल्यू चाहिए, देखो आप सिंपल, तो मिनिमम वैल्यू के लिए यहाँ पे इसका कितना आएगा, वन आएगा। तो सेवन बाई थ्री, अगर इसको मिनिमम रखेंगे तो टोटल मैक्सिमम आएगा, तो सेवन बाई थ्री इसका मैक्सिमम वैल्यू हो गया। वहीं पे इसको मैक्सिमम करेंगे यानी इन्फिनिट चला जाएगा तो वैल्यू कितना आएगा, जीरो। दैट मीन्स इसको डायरेक्टली बता सकते हैं फर्स्ट से। अब लास्ट में बचा अपने पास में log of x square plus two x plus two with the base eight. इसको लिख देंगे इस तरीके से कि लॉग में है एट बेस है, एक्स प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन रहेगा ये, ठीक है, इस तरीके से। अब अगर इस तरीके से रहता है यहाँ पे तो इसका मिनिमम वैल्यू कितना आएगा, वन लॉग के अंदर, तो उस टाइम मिनिमम वैल्यू कितना आएगा, जीरो, और इन्फाइनाइट पे कितना आ जाएगा, इन्फाइनाइट। तो ये इससे मैच हो जाएगा, एस का मैचिंग फोर से हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन के अंदर हमें एक ग्राफ दे रखा है और ग्राफ के अंदर हमें ये बोला गया है कि इन सबको मैच करवाना है कि कौन से करेक्ट ग्राफ है। तो अगर मैं मॉड ऑफ एफ एक्स लूँगा तो यही वाले ग्राफ में क्या होगा कि हमारे पास ये ग्राफ ऊपर चला जाएगा, दैट मीन्स इस तरीके से ग्राफ बनेगा। तो ऐसा ग्राफ कहाँ बना है, यहाँ पे। तो आपका पी वाला ग्राफ मैच हो गया फोर से। अगर मुझे यहाँ एफ मॉड एक्स चाहिए होगा तो यहाँ पर वाई एक्सिस में इसका रिफ्लेक्शन आ जाएगा, मतलब ये रिफ्लेक्शन जाके इधर ऐसा बन जाएगा रिफ्लेक्शन के लिए। तो ये वाला ग्राफ हमें कहाँ मिल रहा है एफ मॉड एक्स का, ये थ्री से मैच हो जाएगा। अब बचता है हमारे पास एफ माइनस मॉड एक्स, तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, उल्टा करना पड़ेगा, यानी कि अपने पास जो यहाँ पे ग्राफ बना हुआ है दैट मीन्स ये वाला ग्राफ माइनस वाला ग्राफ जो होगा वो रिप्लिकेट होगा उस तरफ में, दैट मीन्स प्लस तरफ में, दैट मीन्स आगे आपका फर्स्ट पे।
रिफ्लेक्शन वापस वही वाई एक्सिस में ही होगा, तो नेगेटिव पोर्शन का रिफ्लेक्शन होगा पॉजिटिव पोर्शन में। तो बहुत मतलब, अ, सिंपल सा ग्राफ है। यहाँ पे अब आप देखोगे y equal to half f mod x minus f x, तो यहाँ पे आपको चीज़ चेंज करनी पड़ेगी। वो चीज़ ये है कि आपको सबसे पहले एफ मॉड एफ एक्स का मॉड जो है वो ग्राफ हम बना रखे हैं यहाँ पे। एफ एक्स का ग्राफ भी आपको पता है कि क्या है, एफ एक्स का ग्राफ है इस तरीके का और ये इस तरीके से, ठीक है। और उसमें मुझे माइनस करना है एफ एक्स को, है ना। तो ये एफ एक्स अगर हम माइनस करते हैं यहाँ पर और उसमें फिर टू का डिवाइड भी लगा रहे, तो ग्राफ किस तरीके से बनेगा ये हमें देखना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि एफ एक्स का मॉड और एफ एक्स का ग्राफ इस सिचुएशन में सेम है, यानी कि इस पॉइंट के बाद ये जो पॉइंट वन है दोनों ग्राफ सेम है। तो अगर मैं माइनस करूंगा तो क्या आएगा, जीरो आएगा। तो वन के बाद क्या मिलना चाहिए मुझे, जीरो मिलना चाहिए, जो यहाँ पे मिल रहा है। बाकी ग्राफ अगर आप देखोगे तो ये जैसे मान लो ये वैल्यू मान लो आ रही है अपने पास वन, तो ये वैल्यू कितनी आ रही है माइनस वन। तो वन माइनस माइनस वन कितना होगा टू, और आगे आप क्या कर रहे हो टू का डिवाइड भी लगा रहे हो, तो वापस से वैल्यू कितनी आएगी वन। तो एग्जैक्ट सेम ग्राफ बनेगा आगे मॉड एफ एक्स का, तो आगे वाला ग्राफ यहाँ पे सेम सा बनेगा, दैट मीन्स सेम वही मॉड एफ एक्स वाला ग्राफ।